वीरेंद्र बाहर का खाना नहीं खाते हैं, इसलिए पहले उनका ही डब्बा तैयार करके रख दिया गया। नील का दफ्तर पास ही है, इसलिए वह घर आकर खा लेता है। अगर किसी वजह से घर न आ सके तो कैंटीन में ही खा लेता है। अब तुम बोलो, क्वीन, तुम्हारे डब्बे में क्या रख दूं? सुधा ने अपनी नंद रश्मि से पूछा। कुछ भी रख दो। भाभी देर हो गई है, नहीं बना हो तो बिना लिए ही चली जाऊंगी। और हाँ भाभी, मुझे क्वीन तो नहीं कहो। बिना लिए क्यों जाएगी, क्या तेरी माँ मर गई है? सुधा दूर से अपनी बेटी की बात सुनकर बोली। रश्मि, अम्मान जी हजारों साल जिंदा रहे पर तुम्हारा खाने का डब्बा मुझे लगाना है, इसलिए जल्दी बोलो क्या चाहिए। सुधा ने फुसफुसा कर रश्मि से कहा। सुधा की आवाज की गर्मी से सविता झुलस कर रह गई। मैं तो इस घर में बस बाहर झोंक रही हूँ। सुधा बड़बड़ा उठी। सविता ने सुन लेने के बाद भी पूछा, क्या मुझसे कुछ कहाना है सुधा? नहीं मम्मी, सवेरे देर से उठी थी इसलिए हनुमान चालीसा पढ़ रही हूँ। पढ़ो बहू, जरूर पढ़ो। अब जब से वे नए घर में शिफ्ट हुए हैं, सुधा को पता चल रहा है कि घर संभालना उम्र हो जाने के बाद कितना कठिन हो जाता है। अब सुधा ने घर से निकलते हुए बैठक की ओर देखा। चारों तरफ चीजें ढंग से रखी थीं। सास ससुर के घर में बाबूजी का आधा पड़ा अखबार कुर्सी पर चिड़िया की तरह अपने पंख फड़फड़ा रहा होता था। पेंसिलें कालीन पर पड़ी होती। रश्मि की चप्पलें खाने की मेज के नीचे रखी होती थी। खाने की मेज पर जूठे बर्तन, प्याले पड़े होते थे। सविता आराम से चौकी पर बैठकर अपनी टांगों में तेल की मालिश कर रही होती और ऊंचे स्वर में भक्ति गीत गा रही होती। हर सुबह सुधा को ये दृश्य देखने को मिला करता। काम करती हुई सुधा सोच रही थी कि उसकी माँ ने घर को इतना साफ सुथरा रखना सिखाया था। काम करने को अकेली माँ ही तो थी, पर घर में हर चीज कायदे से अपनी जगह पर रखी होती थी। पिताजी, भैया और वे तीनों काम पर जाते थे, पर मजाल है कि किसी का अपना सामान इधर उधर बिखरा मिले। सब चीजों के लिए एक जगह निश्चित थी। यहाँ आज ठीक करो, कल फिर वैसा ही हाल। उसकी ससुराल के लोग सीखते क्यों नहीं, समझते क्यों नहीं? देवर हॉस्टल में जरूर रहता है, पर घर आते ही वो भी इस घर के रंग में रंग जाता। ऐसा लगता था जैसे इस तरीके से रहना इन लोगों को कहीं से विरासत में मिला है। अक्सर शिकायत करती महरी की आवाज आई, बर्तन मेज से उठाकर सिक में रखकर कुछ देर नल खोल दिया करो तो जल्दी साफ हो जाते, कहकर वो चली गई। चार दिन बाद कोई और मिली थी तो रात को खाना खाने के बाद हमेशा की तरह सब लोग बैठक में बातें करने के इरादे से बैठा करते थे। तभी सुधा ने कहा, बहुत खोज कर कपड़े धोने के लिए मैं एक नई औरत को इस शर्त पर लाई थी कि सिर्फ कपड़ों के नीचे पहनने वाले कपड़े ही धोने होंगे। बड़े कपड़े यानी पैंट, शर्ट, कमीज, धोतियां, चादरें तो धोबी धोता ही है, पर आज वो मुझसे कह रही थी कि अब बड़े कपड़े भी उसे दिए जाने लगे हैं। वो तो इस बात पर काम छोड़ रही थी। मैंने किसी तरह उसे समझा दिया है। अब आप लोग सोच लें वो बड़े कपड़े धोऊंगी नहीं। कोई कुछ नहीं बोला। नील ने बेचैनी से एक माइनस दो बार कुर्सी पर पहलू जरूर बदला। गप्पों का मूड उखड़ चुका था। सब उठकर।
अपने अपने कमरे में चल गए। तभी सुधा ने फैसला किया था नील के साथ अलग रहना ही इस समस्या का हल है। दोनों की मुलाकात उसे याद हो आई। दांतों के डॉक्टर की दुकान की बात है। एक खूबसूरत सी लड़की बैठी थी। तभी एक युवक भी आकर बैठ गया और भी बहुत से लोग बैठे थे। इंतजार तो करना ही था। तभी भीतर से एक तेज दर्द भरी चीख सुनाई दी और साथ में डॉक्टर की आवाज भी, अगर आप इतना शोर मचाएंगे तो बाहर बैठे मेरे सब मरीज भाग जाएंगे। और तो कोई नहीं भागा, पर दो मरीज जरूर भाग रहे थे और भागने में ये खूबसूरत सी लड़की उस लड़के से दो कदम आगे ही थी। वो बड़ी तेजी से सीढ़ियां उतरती गई। बाहर ही एक ऑटो खड़ा था, वो ऑटो में बैठ गई। तभी वो युवक भी जो दो कदम ही पीछे था घुस गया। उनके शहर में ऑटो शेयर करने का रिवाज था। रिक्शा चालक हिसाब से पैसे ले लेता था। रिक्शा वाले ने लड़की से पूछा, बहन जी कहाँ जाना है? हौंफते हौंफते लड़की ने कहा कि।